देखिए जन्वानी सिर्फ डीडी न्यूस पर नमस्कार जन्वानी में आपका स्वागत है मैं हूँ अशोक शिर्वास्ताओ 2024 के लोगसभा चुनाओं की सरगर्मियां लगातार बढ़ती जा रही है पहले चरण का मतदान हो चुका है और अब सब की निगाहे दूसरे फेज यानि दूसरे चरण की पोलिंग पर है अगर दूसरे चरण की बात करें तो दूसरे चरण में कुल में लाकर 12 राज्यों की 88 लोगसभा सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे और दूसरा चरण जो है अपने आप में कई माइनों में बहुत खास रहने वाला है और इस दूसरे चरण में जनता के मन में क्या सवाल है नेता अपनी क्या स्राटेजी तैयार कर रहे है उन सब को जानने के लिए समझने के लिए हम इस वक्त केरल में है केरल में जो दक्षिन भारत का एक छोटा सा लेकिन बहुत खूबसूरत सा राज्य है उस केरल में हैं हम नमसकारम वड़कम और केरल में जहां पर हम है वो एक बहुत खूबसूरत जगा है इसको बोलते हैं नेपियर संग्राले मेरे आप दाई तरफ देख रहे हैं पीछे की नेपियर संग्राले जो केरल की कह सकते हैं कि यहां की जो संस्कृ्टिक विरासत है उसका एक जीता जाकता उधारन जो है वो नेपियर संग्राले है और हम यहां पर हमारे साथ यहां पर जो तमाम पॉलिटिकर्क पार्टिय YOUR चुनाओं मैधान में रोती हुई है वो उनके प्रतिनीदी हैं एक करके उनका परिशा करवाँगा लेकिन मेरे साथ यहां पे तिरोणन्द पूरम की जनता भी है उनके लिए पहले अपने लिए जोड़दार तालियों बजाईए तिरोणन्द पूरम के आप सब लोग यहां पर आएं और आपके सवालों को हम जादा सवाल को लेने की कोशिश करेंगे और जो तमाम राजनीतिक पार्टियों से हमारे साथ हमारे साथ हमारे साथ विनिता हरी हरन जी हैं बीजेपी की स्पोक्स परसने जड़ा तालियों बजाईए विनिता जी के लिए विनिता जी का स्वागत है हमारे साथ एड़ोकेट सेना पती व तो ये तो हमारे सारे मेहमान है जो आज की डिवेट में शामिल होंगे, आज की चर्चा में शामिल होंगे, क्योंकि यहाँ पर जब हम चर्चा कर रहे हैं तिरोनंद पुरम में, लेकिन यह चर्चा तिरोनंद पुरम से यहां से करीब साड़े चारसो किलोमीटर दूर वाइन नतीजे आ जाते हैं राष्टिय अस्तर पर नाशनल लेवल पर उसकी बहुत जादा चर्चा नहीं होती है और इसका एक बड़ा कारण भी है कि आप देखें दस साल से एक दश्रक से देश की राजधानी में दिल्ली में जो है देश में जो है बीजेपी की सरकार है लेकिन केरल में बीजेपी अपना खाता भी नहीं खोल पाई है तो इस तरह से कह सकते हैं कि केरल जो है वो थोड़ा अलग हटके चलता है और शायद इसलिए जो राश्टिय मुद्धे हैं यहाँ पर उनकी गूंज सुनाई नहीं देती है लेकिन पिछले लोकसबह चुनाव से केरल राश्टिय स्तर पर जो है उसकी चर्चा होने लगी और उसका एक बड़ा कारण ये रहा कि यहाँ पर जो है राहुल गांधी व पोशिश कर रही है लेकिन सबसे इंट्रस्टिंग बात जो यहाँ चुनाव में हो रही है वो यह है कि जिसको हम कह सकते हैं अगर दो लाइनों में समझाना हो तो जो इंडी गढ़बंदन जो इंडिया एलाइंस नाम दिया गया वो जो इंडी गढ़बंदन है उसका केरल म भी ऐसी है कि जोड़दार जंग है और प्रदानमंत्री नरेंदर मोधी ने पिछले दिनों अपने चुनावी बाचार में कहा था कि यह लोग अभी से अपने एक दूसरे के कपड़े फाड़ रहे हैं और दिल्ली की सब्ता में आ जाएंगे तो क्या होगा तो यहाँ पर ज जैनापति वेनुजी आपसे करता हूं कॉंग्रेस की बात को कि कॉंग्रेस ने पिछली बार तो लगबग लगबग स्वीप कर लिया था और कॉंग्रेस देश में जितनी सीटे लाई थी उनमें से वन थर्ड सीटे अकेले केरल ने दी थी केरल आपका एक बड़ा ताकत था लेकिन सवाल यह कि इस बार यहां पर जो है राहुल गांधी के लिए भी मुश्किले खड़ी कर दी है और वो आपके सहयोगियों ने खड़ी किया आपके साथियों ने खड़ी किया बीजेपी तो शायद अभी भी बहुत कोशिस कर रही है आपके सहयोगी यहां पर आपके पहुंच जाएंगे तो कैसे उन पर ट्रस करें देखिए अशोग जी यहां कुल सीटे 20 और पिछले बार हम उनी सीटें जीता एक हमारे से छोड़ गया निगल गया गलती से गलती से क्योंकि क्या बोलते हैं दस हजारों से वोट से नीचे और इस बार हमारा लक्षी है पूरा 20 और इस बूरा जीतना यह हमारा लक्षी है मतला आप CPM CPI लेट विंग को पूरा सास कर दें निगे देखो देखो आपने बोला देश में CPM और CPI इंडिया मुन्री में है लेकिन हम यहां बोलना चाहता हूं मैं बोलना चाहता हूं यहां CPM हमारा पक्ष में नहीं CPI भी हम पक्षमे नहीं, यह हमारा विरु थे. अब यहां हमारा, क्या बोलते हैं, लडाई दो दुष्में से, और हमारा बाय तरफ BJP है, और देने तरफ यह विवक्षी दल, दोनों के साथ हमारा लडाई है. और किस कारण से इंडिया मुन्यनी में यह मार्शवादी पाटी और कम्म आई, कम्यूनिस्ट पार्टी, कम्यूनिस्ट पार्टीों के साथ, चाहे CPIO, CPM, वो दुष्मेनी अभी बी चल रहे हैं. आपने प्रधान मंदरी का जो पिछले दिन का बाते बोला हैं, देखो यहां यह मार्शवादी पार्टीों का एक काम है, राहूल गांदी को गाली द उस seat में हम जीत सकते हैं, दोनों का लेक्षी है है, मार्गाल की है, लेकिन दोनों का लेक्षी है हिसलिए हम इन दोनों के खिलाफ हम लड़ रहे और हमारा लेक्षी है पूरा बीस सीट में इस बार हम जीतना है और राहूल गांदी अपने बोला पिछले बार करीब चार लाग तीस हजार ओटों से जीता मैं आपका सामने बोलना चाहता हूँ इस बार हमारा भूमत पांच लाग से जादा हो जाएगा जरूर पांच साथ जादा हो जाएगा तो राहूल जी के बारे में खबर जो आ रहे हो यह है कि यहां चुनाओ होड़ जाएगा पॉलिंग हो जाएगी तो हमेटी से या कोई और सुलक्षित सीट भी देखेंगे यहां के अलावा वालागर सुलक्षित सीट से भी जीत गये तो वायनाट कप पोड़ देंगे यह नहीं पता देखी देखी राजनीदी में कुछ भी हम क्या बोलते हैं प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं इंदिर्या जी ने चीकम अंगलूर म मेह तक में इंदिर्या गांधी भी चुनाव लड़ा और सोणिया गांधी भी चुनाव लड़ा तो राजनीदी राजनीदी में कहां से कौन जीत सकते यह तो इतिस पोलिटिक्स से करूछना मैं दिल्ली से आकर यहां तरवांद्र में चुनाव लड़ा लेकिन सवाल है कि एक नेता की अपनी जनता से जहां पर चुनाव लड़ता है, लोयल्टी भी तो होनी चाहिए, यह थोड़ी है कि आप पॉलिटिक्स करें कि यहां से भी लड़ने, वहां से भी लड़ने, जो जनता आपके साथ खड़ी रही, आप उसको छोड़ के फिर कहीं चले जाएं, तो अगर अगर से जीतना है, यह है इनका लक्षी, अगर कॉंगर्स खार गया तो कॉंगर्स का जगह में एक सीट जीतना है, यह है इनका लक्षी, इनका छुनाव सिर्फ यह एक सीट जीतना है, जो आप भी चाह रहे हैं, यह भी चाह रहे हैं, की नरेंदर मोधी को हटाना है, दिल्ली मेरामनिला में ब्हस ребाने उसके रहे हैं, और उसके बाद जो है, ढी राजा भी ऐसे हाथ उठाते हैं, और उसके बाद भी एसे तो यह कैसे चलेगा, आप उस ऐलाइंस में, जिस ऐलाइंस में हैं, उस ऐलाइंस में उस सबसे बड़ी पार्ती के सबसे बड़े नेता को चुना और अराना चाहते हैं, तो ऐसे दोस्ती कैसी, किस काम की दोस्ती है? Now, when it comes to this Dosti part, the CPIM has clearly pointed out that it has never been a part or a complete part of the India Bloc. CPIM has been supporting the India Bloc to prevent the NDA or the BJP from forming a government at the center. We really want the BJP or we really work for the BJP to stop being the central government. But we have also pointed out clearly that every state of the country, all the 29 states, has its own characteristics. It performs differently. Like my friend said, Kerala has a history of political rivalry between the Congress and the LDF and the Communist government was the first government that was democratically elected in Kerala. So, likewise, this historical characteristic of Kerala has to be considered when it comes to elections. Each and every state's characteristic is being considered when it comes to election and every state will be considered as each different block. So, basically, you are not part of Indy Bloc? We are not even part of the committee, right? We are not even part of the committee. Lekin, chaay samosay, toh sab mil mil ke khate hain hain, wo joh latka hain hain. Because we don't hate Modi. I don't hate Modi personally. I hate his politics. So, if he invites me for a tea, I can invite him for a tea. We can sit together and have tea. That is not a problem. Even we, the four of us, we are from different parties. We can sit together and have fruit tea. We had it early. So, that is not a problem. No, no, no. The problem is when it comes to the politics. No, no, no. The question is, when it comes to the politics. Because you mentioned about tea. No, no, no. I say that when we eat tea and tea, there is a problem in India. India has a major, you know, a major lecture. Because, see, India is for the people. And it is against this particular party, this particular group, the NDA, forming a government at the center, because it has always been anti-people. And the country is moving back. But, when it comes to Kerala, it has a different characteristic. So, we have to act according to the characteristics. Because, in Kerala, if we support Congress in Kerala, what is the promise that the Congress is giving, we are not sure if they'll go to BJP or not, because that is what the Congress has been showing in Kerala for the past days. The most prominent chief ministers of Kerala, the Congress party's chief ministers, people from their own household, their daughters, their son, have been moving to BJP. So, what message are they giving to the Kerala people? Are they going to defeat the BJP in Kerala? No. It's only the left. It's only the CPI. I am not the CPI. So, that alliance should work here. Wait a second. Gayatri Ji has said Gayatri Ji's view. This view, Yechuri has not said. Yechuri said. I was going to come to that. Listen, I will go to Virita Ji, and then, Prashant Ji, I will come to you and take a specific question. I came to Delhi, so I thought I will go to Kerala, so I will get a little bit of confusion. But, here I am, and I am confused again, that there are airlines. I don't even know that there are airlines. Gayatri Ji is saying, but we are not in Kerala, but Yechuri is not true. That is not true. Because Yechuri was here today, and he was there giving a speech. What he said, and what the CPI has given out a statement as such. You have to read the statements. Just watching people having tea and having biscuits is not the point. People giving out their party statement is important. You have to follow the people who are here, and the people who are here, have to see the And there is a story that they are fighting and they are fighting the other side of the people who are fighting. That they are not going to say, I will not say that. That is not true. That is not true. लेकिन दिल्दी में आप लोग देश में आरा लगा रहे हैं अब की बार चार सो पार याकशनाच हो लगा है जो छो आम जनता है वो कितने किन्टी ब्लॉक को लेकर है तो वोट कर रहे है, Indie Block कर वोट कर रहे है, CPIM कर वोट कर रहे है या Congress को वोट कर रहे है, तो वो clarity होनी चाहे नहीं, तो प्रजातांतर की मज़ाक उड़ा रहे हैं यह लोग, तो वही पह बताऊंगी, जित तरह से वो लड रहे हैं यहाँ पर, जैसे इस। सृतिरानी जी ने famously कहा है, मैंने पहले भी कहा, बहुत बार कहा है, चुके वह कोटेशन बहुत अच्छा लगा, मुझे hugging in Delhi and begging in states, तो वो जो blocks की बात करें, कि अलग-अलग state में अलग-अलग block होगी, तो क्या divisive politics खेल रहे हैं और हमें blame करते हैं कि हम states का ख्याल ने रखते हैं, हम तो बिल्कुल cooperative federalism के agenda पर ही चल रहे थे, बिल्कुल ही scientifically, बिल्कुल बर किताबों से लेकर, जो rule book के प्रगार ही हम लोग देश चला रहे थे अभी तक, जो मोदी जी ने जो भी states के ले किया है, without pride and prejudice वो रूल कर रहे थे states को, लेकिन जो यहां जो बात चल रही है, जो block है, अलग-अलग state block है, हम कहीं states में हम लड़ेंगे, कहीं में जुडेंगे, कहीं में हम पता नहीं क्या कर लेंगे, तो ये तो बहुत प्रजात अंत्र की मजाक हो रही है, जो voters है, उनको वो डिजर्न करनी चाहिए, जो वोट करेंगे, इंडी ब्लॉक को, जो भी alliance partners हो, तो अभी अगर इतनी लड़ाई कर रहे है, तो बाद में जाके, लड़ाई जो कर रहे है, वो तो कह रहे है, ह हमारा मकसद एक है कि यहां हम लड़ लेंगे, दिल्ली में मोधी को नहीं आने देना, हमारा पुरा मकसद ही है, यहां हम लड़ लेंगे, कुछ भी करेंगे, लेकिन दिल्ली में मोधी को अराने लक्ष एक है, लेकिन भरोसा क्या है, क्या है, कैसे चलाएंगे नेशन, अगर लोग नहीं होगी, तो it's a known fact कि even NDA is coming back to power at the center, जो भी जैसे आप बोल रो केरल की situation है, लेकिन center में जो है, आने वाले हैं, हम लोग NDA सरकार, तो लेकिन hypothetically, अगर ये लोग आ गए, तो कैसे चलाएंगे सरकार को, ऐसे आपस में लड़ाई जगडा करके एक देश की जो stability है, बहुत मुश्किल से हमने stability को लाएं, बहुत मुश्किल से prosperity लाएं, बहुत मुश्किल से basic communities लाएं, सब को थोड़ तार के country को फिर से पीछे चलाओगे, आप 10 साल पीछे ले जाओगे आप, एक बाद जो आपने जारे गिरते हैं, इस देश ने बहुत देखा, अब लोगों को लगता है कि कहीं भी वोट हो, चाहे हो, स्टेट असेंबली हो, या लोग सवाओ, लोग clear-cut mandate चाहते हैं, मजबूत सरकार चाहते हैं, क्या अगर ऐसा हुआ तो, प्रशान जी, सावाल यह है कि इस तरह से क्या यह जो messaging हो रहा है, यह क्या जनता के बीच में क्या संदेश जा रहा है इसका, क्योंकि यह फिर बहुत बड़ा वो एक गीत है ना, confusion है confusion है, solution का पता नहीं, कुछ-कुछ वैसा ही लगता है, अच्छली, केरल में इसा कोई confusion नहीं है, सच में, क्योंकि लोग जानते हैं कि मोदी को हारना, मोदी को हटाना यह असंभव्य है, केरल में लोग वोड़ नहीं करते हैं लेंगे फिर भी, सच यह है कि केरल के लोग यह जानते हैं, फिर भी, इधर यह जो Congress और CPM, वो दोनों फ्रेंट को लीड करने वाला पार्टी से है, यह क्यों आपस में लड़ते हैं, इसका एक मुख्य कारण है, वो कारण है केरल का डमोग्रफी, जनसंग्या अनुपा, इधर बहुत सारे Minority Votes है, Minority तो BJP के, अंटी BJP है, पूरे अंटी BJP नहीं है, लेकिन उसमें Majority, Minority के Majority, BJP के विरुद वोट देने वाले हैं, तो Congress हमेशा काम कर रहा है, वो सारे Minority Votes, अपने जो Box में आने के लिए, CPMB, LDFB, वो ही काम कर रहा है, इसलिए आपस में, यानि यानि यह है कि केक में ज्यादा बड़ा हिस्सा किसका होगा, जो Minority Votes का केक है, वो जो है, Congress के पास जाएगा है, लेफ्ट के, UDF, लेफ्ट यह है, उसका दरसल लड़ाई है, यह सेंटर की लड़ाई नहीं है, यह सच मुछ में, जो कि सेंटर में इनको भी लग रहा है कि शायद बहुत कुछ होने वाला नहीं, मतब आप मैं कर रहा हूँ, आप गलत भी हो सकता हूँ है, ऐसा नहीं, आप लोग की बहुत उमीदे भी हो सकती है, और उसमें लोग तंतर में उमीदे होनी भी चाहिए, एक पत्रकार होने के कारण, मैं यह बात में कहना चाहता हूँ, कि यह सचमुच में इन दोनों, यह जो LDF और UDF, इन दोनों को यह बात जानकारी है, यह बात पक्का है कि संडर में मोदी ही, मैं डिवेट में आऊँगा दूसरे मुद्धों पर, जो कि इस इंपॉर्टन पॉइंट पर अगर यहां से आप लोग कुछ अपनी होर से बोलना चाहें, यह जो चल रहा है, यहां पर LDF, UDF का जगड़ा चल रहा है, दिल्ली में संग हैं और यहां पर जंग है, आप में से कोई स्विशय पर कुछ बात रखना चाहता है, अपनी बात कहना चाहता है, जी, इनको माइब दीजे, मैं सेनाबदी जी से बोचना चाहते हैं, आपका नाम अपना बता दीजे, मेरा नाम जये गुमार, अध्यावहू, सेनाबदी जी बताईए, इतना चर्चा इस पिश्य पर हो रहे थे वाइरान में आप राहुल जी को जिताना चाहते हैं या आनी राजा को आनी राजा बताती है आप मुझे जिताओ मैं दिल्ली जाकर राहुल गांदी को प्रेमिनिस्टर बनाओगा कैसे हो सकते हैं आप केरल के लोगों को फूल बनाना चाहते हैं आप इनसे पूछे आपका सवाल बड़ा इंटेस्टर इक मिझा जवाब दे मैं आप से जानना चाहते हूं ऐजे केरल के वोटर मगदा आतागा आप के मन में क्या ख्याल आता है जब आप यह सब देखते हैं जहां सथा मिले, सथा में जहां जहां तक पागुश सकते हैं, वहां दोनों छगडा करेंगे और दिली जाकर एक साथ बाइचेँगे. यहां पे सथा के लिए जगडा करेंगे? यहां सथा के लिए जगडा करेंगे, दोनों मिलकर. तो आप CPM को LDF को आपके साथ लेंगे या नहीं वहां ओके सेनापती जी दो इसके साथ आपने दो सवाल पूछा एक राहूल गांदी क्यों वाइनाड में चुनाव लिड़ रहे हैं वाइनाड का सिटिंग एंबी है वाइनाड का सिटिंग एंबी है अक्शली ये लोग इनका उमीदवार को हटाना था अगर ये लोग इंडिया ब्लोक में है तो ये लोग इनका उमीदवार को आनी राजा को वहां से हटाना था और राहूल गांधी को जीदने का इनका रास्ता आसान बनना था लेकिन सुनिए इधर एक स्टेबल गावन्नेंट के बात बोला अशोक जी ने दो हजार चार से दो हजार चाओदा थक हमें पूर्ण बहुमती नहीं था उस समी भी चुनाव में मार्शवादी पार्टी अलग चुनाव में लड़ा हम भी चुनाव में अलग लड़ा चुनाव का पेले का पार्टी और हमारा कॉल्टी अलग अलग पार्टी लेकिन हम दोनों का लेक्षिए हैं एंडिये को सता से हटाने। लक्षे और भी तो है, पिनराई विजिन को जेल बेजना, वो भी लक्षे आपका। लेकिन केजरिवाल ने रिसवत लिया 100 करोड रुपया, ये 500 करोड का है, कितना बड़ा है। अचा मुझे बताइए, केजरिवाल को जेल बेजना को जेल बेजना चाहते हैं। ने, देखो, कानून कानून का तोर पर जाना। कानून अपना काम कर रहा है ना, मानते हैं। तो दिल्ली में कानून, तो फिर तो यहां पर, अब सावाल सेना पती जी फिर वा, अभी वो छोड़ दीजे कि लेफ्ट और उनका जगड़ा। अब मैं कहा रहा हूँ, जगड़ा तो यह है कि केरल कॉंग्रेस क्या दिल्ली कॉंग्रेस। दिल्ली में आप कहते हैं कि शराफ केजिर वो गलत फसा रखा है। यहां पिनरा इवेजन को भी जेल बेजना चाहते हैं। देखिए, देश का प्रधानमंद्री तरशूर में आकर इधर का जन्रा को बोल रहे हैं। जिस ओफिस में जो बाखर से सोना लाते हैं। अवेद रूप से, इल्लीगल रूप से, ओफिस को मुझे मालूम है। और कल, एक Malayalam Channel DMCb去 interview प्रधानमंद्री जी ने प्रधानमंतरी जी आप से कुछ बोल रहे है, मुझे मालूम है- क्यरल में और क्या भलता हिए, क्या हीवेध को-ॉपरेटिव बैंक में, फांसो करोड हो योँ का खोटाला हुआ। प्रदान मंत्री जी ने एक एक बाद बात की वोखुद कन्फीज होंगी कि आप बीजेपी की तरव से बैटिंग कर रहें ये कांगरस की तरव से अब मेरा सवाल सब अब यह है कि मैं यह कह रहो प्रदान मंतरी ने तो यह भी बोला था कि हेमन सोरे ने घोटाला किया एश्रे वो जेल में है प्रदान मंतरी ने यह भी बोला कि अरविन केज जिवाल आम आदमी पार्टी ने घोटाला किया तो यहाँ आप प्रदान मंतरी को मानते हैं, पीनराई विजन को लेकर जो कह रहे हैं, वो सही है, लेकिन वो ज़राची में आकर कहते हैं, हमन सोरन ने गरबड किया तो वो गलत हो जाते हैं प्रदान मंतरी, दिल्ली में अर्विंद केजिवा, तो पहले आप ताय कर लीजिए पर्दानमंत्री केवल बात करों काम नहीं करों केवल chcia अचा आप काम करवाना चाहते है यहां के जांचे और कितना हां देखिए यह जो काम है जो चोरों को पकरने की काम है जो बिलकुल बेसिक टर्म से बोलेंगे तो ED का काम है तो Enforcement Directorate, Central Agency है वो अपना काम करेगी, they will find the evidence जब evidence, you know, immature हो जाएगी और जब वो एकदम pinpoint पे आ जाएगी तो ED will definitely arrest those, if it is, you know, arrest warrant है I mean, it's come to that point, definitely वही अंजाम होगी, जिनोंने भी crime किया है तो let ED take its time यहाँ थोड़ा से डिलाइड दे रहे हैं कि पी नराई विजन को, Congress को ऐसा लग रहा है यह सब जो है false narratives है, जो सब लोग रचा रहे हैं कि BJP इन के साथ है, BJP Congress की B team है, Congress BJP की A team है, CPI and BJP की C team है तो मैं तो बिलकुल confused हो, लेकिन we are actually, जो NDA की जो agenda है, विकास की agenda है, हम मुद्दे पर काम करते हैं, लोगों की जो issues है, उनकी जो पीडा है, उनको रहत दिलाने का काम है प्रदान मंत्री की जी का, it's not cliched words, लेकिन बिलकुल सही, from my heart I am saying कि जो प्रदान मंत्री का जो काम था दस साल से गरीबों को जो facilities पहुंचाना, विकास के मुद्दे पर काम करना, और ये सब जो sensationalism है, और ED का काम जो है, वो भी it's a मुद्दा, corruption free India, that is what we are taking India towards, केरल भी corruption free होगा, definitely केरला is part of India, for us केरला is still part of India, केरला भी भी इंडिया का integral part है, उनके सांसर तो सांसर तो सांसर नया A team, B team, क्या लगता आपको? BD will go to one person and scare them, scare the shit out of them, and then finally they'll come to BJP, or if it's a company, then they'll give 6500 crore electoral bond, you take it, 1500 crore electoral bond, you take, the Congress has taken 1500 crore, the BJP has taken 6500 crore rupees as electoral bonds, and CPIM, not according to a jury, but according to the Supreme Court judge, that CPIM is the only party which has not taken any money. Not a single rupee as electoral bond from anywhere, and then CPIM challenged this, and this was nut down by the Supreme Court, so that is one major problem, CPIM has not accepted electoral bonds, and that is what the Supreme Court said, not my party. Electoral bonds नहीं लिये, लेकिन transparent, transparent नहीं है, जो CPIM नहीं लिया, CPIM नहीं लिया, CPIM नहीं जो non-transparent manner से लिया, किसी को नहीं पता, जो electoral bonds के अलावा जो funds मिलें CPIM को, उन सब को पता है, जो स्टोरी है, तो वो अभी declared नहीं हुआ, 6500 crore is transparent, जो declared हुआ है, तो आपको ये भी लगता है कि इन्हों ने जो है, जो electoral bond में भी Congress ने भी घोटाला की है, तो कि पिनिड़ाई विजन ने सीधा-सीधा Robert Wadra का नाम लिया, Robert Wadra को ने बताने की जरूरती, Gandhi परिवार के जो दामाद है, राहूल गांधी के जीजा है, प्रियंका गांधी, Wadra के पती है, आपने ये कहा है पिनिड़ाई विजन ने, Robert Wadra का 1.500 करोन का घोटाला था, और वो जो है, पैसा ले देकर, इलो ने लेक्टराल बॉंड मी दिया, Robert Wadra ने, और Robert Wadra से केश हटा लिया गया। So, it is not only electoral bond, I was mentioning that earlier as well, the people, even in Vainad, we were talking about Vainad, the parties, the Congress most prominent worker, the office bearer of Vainad has moved to BJP, so what is it that the Congress is pointing out, what is Rahul Gandhi's stake in this regard, Rahul Gandhi is not worried about his own party, but he is worried that, you know, the ED is not going to the Pindrai Vijayan, see, Pindrai Vijayan or the CM of the state has given out his clear response to that statement, he said, see, we are not scared of jails, because your grandmother was here and she has tried to send us, she has sent us to jail, we were in jail for one and a half years, it is your people who are scared of jails, and that is why when the ED knocks on door, they cry and run to be secure. Now, let's see, you remember how the real apathkal happened, because today you say that it is apathkal, but you also know how the real apathkal happened in the country when you were in jail. . . . . . . . . नहां नहीं है गायतरी भोल रहे हैं हम अभी केंदर में सता में नहीं, सेंटर में नहीं, यहां भी सता में नहीं, हमें पैसा देने से कंबिनियों का क्या मिलना है, यह संभावना है, डोनेशन है, डोनेशन है, यह डोनेशन है, अगर एक आत्मी, अगर एक आत्मी बोल रहे हैं, Congress Party इस देश में होना चाहिए, हम इस पार्टी को संभावना देरे, बस हो हिये, हम कुछ भी कर सकते हैं, वहां भी सता में नहीं, यहां भी सता में आएह, और आसपास हिलाघा में कई नहीं, अगर हमें पैसा देने से क्या में फैदा ह वो कुद लिया एक करोड बासत लाक रुपया इनकंडाक्स सेटिल्मेंट बोर्ड ने बोला है मुखी मंदरी का बेठी एक करोड बासत लाक रुपया यह CMRL कंबिनी से लिया है इनको तो पैसा वहां से मिल रहे है मैं सही बताओ मुझे बड़ा आनदा रहा जाहर क्योंकि यहां जो है अपना ऐसी ऐसी कहानियगा सुनने के मिल रही है दिल्री कहानी नहीं यह सचा ही ए लेकिन सहर एक गंभीर बात है अभी सपाइयो का Investigation हो रहे है यह तो सब चुनाव चल रहा है चुनाव में इस तरह के बयान दे देना, मतलब आप सीधा मुख्यमंत्री को जेल भेजने की बात, मुख्यमंत्री की बेटी के ओपर चोरी कारो, रॉबर्ट वाडरा के ओपर चोरी कारो, चुनाव कलको खत्म हो जाएगा, क्या ऐसे बयान एक दूसरे के खिलाब दे करके, क् उसके बाद फिर दुबारा चाहे समोसा के लिए साथ बैठ जाएंगे। जो आरोपित लोग नहीं जाते हो, वो जो एजनसी के पास नहीं जा रहा है, और अभी जो चुनाव आ गया, तो इसको मीडिया अटेंशन अधिक मिलता है, बात यह है, लेकिन मुझे लगता है कि अभी जो जून चार तक, इसमें ऐसा कोई डवलप्मेंट होने का चैंसस न लेकिन इसके लिए कम से कम एक बात के लिए मैं आप दोनों को इसका आपको बदाई दे सकता हूँ, तो कि आची के अंदर जो इंडी एलाइन्स की जो जो है सभा होई, उसमें मार पीट हो गई, लोग एक दूसरे के कपड़े फाड़ रहे हैं, खुन निकल गया वहाँ पर तो सरयाम हो गई ना मार पीटाई, यहां तो चलो आरोपी लगा रहे हैं, इसको कम से कम इस बात के लिए कि यहां पर हिंसक नहीं हुआ, देखो आप बोल रहे हैं, जो क्या बोलते हैं, इंडिया गड़बंदन में जो पार्टियाम है, उसका आपस में लड़ रहे हैं, तो उनके बात्ची चल रही थी, वो बात्चीत नहीं हो, लेकिन बीजू पटनायक साफ तोर पे कहते हैं, कि हम एंडिया का पार्ट नहीं है, लेकिन वो इशू बेस कहते हैं, कि मैं सपोर्ट करूँगा, और ऐसे तो जगनमोर लेटी भी इशू बेस सपोर्ट देते हैं, देखिए, वो एंडिये गडबंदन का भाग थे पहले, यह ठीक है, बाचपई जी के समय में एंडिये गडबंदन का भाग थे, इस समय भी, इस समय भी, अभी पिछले 10 साल है, और उनका बीच में, लेकिन वहाँ पे, बीजेपी वाले यह नहीं कहते हैं, कि नवीन पटना का पार्टी और बीजेपी का आपस में, वहां चुनाव में लड़ाई चल रहे हैं, वो लड़ रहे हैं, आपस में, वो ही सेईंड इदर केरला में हो रहे हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है. सिर्फ तेजी से नहीं, बना है सटी खबरों से दावे नहीं, दिखाते हैं तत्य दिखावा नहीं, चुनते हैं सच दस तक संसनी की नहीं, खबरों की देते हैं हम यही है रिष्टा आपका हमारा बना है अटूर भरोसा वर्षों की मेहनत से दीडी न्यूज भरोसा सचका ये भरोसा और हो रहा है गहरा क्योंकि आपका अपना चैनल अभए नए तेवर और नए कलेवर में आ गया लोगतंत्र का महापर्व क्या है देश का मूट क्या है लोगों के सवाल क्या है नेताओं की दावों की हकीकत कितना बदला है भारत हम आ चुके हैं जम्मू और कश्मीर पकड़नी जनता की नब्स टीडी निउस पहुंच रहा है गाउं गाउं शहर शहर जानने आपके दिल की बात जो काम करेगा उसको है तो पॉब्लिक और देगे ही तो युवाकिन आते हैं सोचेंगी कि किसको बोड़ दे किस पार्टी को बोड़ दे आईए हम जड़ा चलते हैं लोगों के बीच किसानों के पीच और जानते हैं सचाई है क्या चुनाव की जमीनी हकिकत का सूपर शो क्या बोले भारत हर शा के बयान और अब हम पुरानी जगह पर आगये हैं अब सब दिन के लिए हम आगये हैं अब दिन सामक्त यह तो चछाव दीजेगा नूरा कुस्ति हमेशा चलता रहा है आज हम रेलवे टिकेट ने खरीच सकते हैं जैनता के सवाल कॉंग्रे साथ दिखा है सब्लों के चोंच सियासी हलकों में राजनीतिक घम आसान फिरूठे रभ को मनाना आसान है आजम खां को मनाना मुश्किल है देखिए चुनावी चकल्लस सोमवार बुद्धवार वशुक्रवार शाम साथे साथ बजे सिर्फ डीडी न्यूज़ पर एक सवाल यहां पर वो इस जी ठीक है मैं आता हूं इस सवाल ले लेता हूं जी मेरा नम डाजशनेयर है मेरे सवाल बीजेपी से है आप लोग ने तरफिरा में वामबदी दिलाओकिम हटा के सता में आया और बच्णु बंगल में सी पीम के निकाल के विवक्ष में आया केरल में कितने कब आएंगे विवक्ष में या सता में आप इंतजार कर रहें क्या केरल में कब आएंगे यहां पर माइनोरिटी वोट एक बड़ा फेक्टर है यहां पर नेरेटिव है बीजेपी की वो प्रो हिंदू पार्टी है माइनोरिटी के खिलाफ है बिलकुली फॉल्स नेरेटिव है स्टिच्ट अब बाइदी ओपोजिशन जैसे आप देख सकते है हैं जैसे schemes और programs Modijji ने लाए हैं बार्ती जनता पार्टी एंडी ए ने लाए हैं Central Government में minorities के लिए, Muslims के लिए, Christians के लिए और जो Minority Welfare Board के जो programs है, Hajj pilgrimage के लिए कितना कुछ किया है, तो जो minorities है, वो जानते हैं जो भी किये हैं लेकिन जो false narrative है कि pro-Hindu party है, fascist party है so यही नारा लगाते रहते हैं बिकुस और कोई आरोप तो नहीं लगा सकते है वो India सरकार के खिलाफ, आखरे जो बोलती है, progress ही, progress दिखती है country कहीं से कहीं जा रही है, G20 के leadership हम कर रहे हैं और हमारे global stage में एक, you know, position जा रही है, तो और क्या बोलेंगे बोलो, कुछ न कुछ बोलना ही है तो यह नारा लगा लेते हैं तो यह बिल्कुल false narrative है कि anti-minority है हम लोग तो अगर, तो this time around जो हमने जो candidate selection भी किये हैं काफी सोच समझ के किये हैं काफी inclusory है हमारे जो candidates के selection है, women भी है इतने सारे women जो है, I don't think Congress और left ने भी इतने सारे महिलाओं को खड़े किये हैं तो जीतेंगे या हारेगे जीतेंगे, जीतेंगे डेफिनिटली तो हमारी आशा है, definitely we will win परशान जी से पुछ रहता है BJP 10 का target लेके चल रही है और तिरवनंद्पूरम तो पिछले दो चुनाओं से BJP 30 प्लस वोट लेती रही, 6-7 seatों पर 15% तक BJP पहुँच गई तो अभी बार-बार ये बात आती है कि तृशूर और थिरवनंद्पूरम ये दो seat ऐसे है जहां BJP fight भी दे सकती है जीत भी सकती है, आपका अनुमान क्या है तृवेंडरम और तृशूर दोनों जगे, दोनों जीतने का बहुत बड़ा चैंस है तृवेंडरम में लडाई हो रहा है अच्छी BJP और कॉंगरस में इदर थोड़ा LDF थोड़ा बाकवर्ड है, थोड़ा पीछे और तृचूर में लडाई मेरी दृष्टी में ऐसा जर्नलिस्ट मेरी दृष्टी में तृचूर में लडाई हो रहा है BJP और LDF लेकिन BJP यहाँ पर लगातार ग्राउंड पर काम करती है खासकर RSS की बात करें RSS के लोग बहुत समय से यहां RSS की बहुत स्टॉंग बैकिंग है इसके बावजूद क्या रीजन यहां पर Minority Votes ही हैं जिसके कारण BJP यहां नहीं बना पाई है इधर यह जो Minority Votes Consolidated and Goes to UDF की तरह जा रहा है और यह जो LDF है ना उसका Vot Share थोड़ा थोड़ा नीचे चल रहा है पिछले 2014-2019 LDF is going backward कायतरी बावब आपसे एक बड़ा स्टेट सवाल पूछ रहा है क्या मुस्लिम लीग कमुनल है यह सेकुलर है SDPI कमुनल है यह सेकुलर है SDPI is definitely communal And Muslim League I don't know Because they were part of the Congress And now the Congress itself Is not ready to raise their green flag And they use Because they are scared If they raise the green flag Then they lose votes So I don't know I don't know what the Muslim League is as such Because they I don't think Muslim League is communal When it is compared to SDPI I don't know who said this And I don't know I am just talking about an organization And it's fine I never said this You are talking about leader I am talking about an organization And if you have a problem Then I think your politics is being kindly revealed here I'm sorry for you Yeah, I don't know But you are talking about an anchor And you will know That's the same thing You are talking about an anchor I don't know But I don't know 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 But I don't know I don't know भारत की संसद पर हमला करने वाले आतंकी की बर्सी मनाई थी. Can I ask you one more question? In the same Delhi, there is a campus called JNU, and there was a massacre on the students of JNU. Many outsiders came, and what do you call that? Okay, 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 okay. So if you caught incidents, I have things to say. But if you talk about the history, and if you talk about the mouthpiece of an organization, the ideology of an organization, talking about it. Can you ask me about the ideology of CPI? I just said that students, students in JNU in JNU, there was a number in Kerala. No, never. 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 Kerala High Court has given you a lot of people. I need to tell you. So you're supporting what's happening? No, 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 I'm not supporting. I'm just saying that students, somewhere I think it's being revealed. Oh, okay. I'm just saying that if students have been angry, and it's wrong. If anyone has done it, it's wrong. But I'm saying that students have been angry, and students remember them in a and they are angered about it. One of them will give them a real disaster. And if you praise them, they will give them a lot of respect. And the Supreme Court is the real justice that चुनते हैं सच, दस तक संसनी की नहीं, खबरों की देते हैं हम, यही है रिष्टा आपका हमारा, बना है अटूर भरोसा वर्षों की मेहनत से, डीडी न्यूज, भरोसा सच का, यह भरोसा और हो रहा है गहरा, क्योंकि आपका अपना चैनल, अब है नए तेवर और नए कलेवर में 28 राज्य, आठ केंद्र शासी प्रदेश, एक आम चुनाव, तैयार हो रहा है देश, जंबू कश्मीर से तमिलनाड तक, गुजराज से अरुना चलता है, जाने हर राज्य की राजनिती का, क्या हूगा लोगसभाज चुनाव पर असर, आम चुनाव, दो हज़ार चौबिस, राज्य नीती, सुमवार से शुक्रवार, शाम, साड़े छे बजे, सिर्फ धीडी, न्यूज पर बिच गई, लोगसभाज चुनाव की विसाथ बढ़ गया सियासी घमासान एंद्र में किसकी बने की सरकार क्या है राजमितिक दलों के दावे और क्या है उनकी हकीकत हर राजमितिक चुनावी खबर और जनता के मुद्दे होगा चुनाव से जुड़ी हर खबर का अपडेट देश की कोने कोने में मौजूद हमारे संबादाताओं से देखिए जनादेश हर शाम साथ बजे सिर्फ डीडी न्यूस पर मैं सिर्फ यह पूछ रहता हूं यह जो चुनाव है केरल का यह किन मुद्दो पर कॉंग्रेस में लड़ रही है मुझे यह बताइए कौन से ऐसे इशुज हैं जिसको लेकर आप यहाँ पर चुनाव लड़ रहे हैं और जिसको लेकर आप जनता से वोट मांग रहे हैं देखो हम तो जनता को बोल रहे हैं समीथान को तो रस्क्यू दा कांस्टिटूशन ओफ इंडिया हमारा सबसे पहले इस चुनाव में पर वो तो वो भी कह रही हैं तो आप साथ मिलके लड़ी हैं ना वो कहने से क्या फाइदा है वो तो कितना सीटों में लड़ रहे हैं इंडूस्तान में देखो एक एक पार्टी अपना शक्ती वो कितना है वो पहले वो समझ रहा है और देखो इस बार मोदी जी ने बोल रहे हैं मोदी की गारंडी हर चुनाव परजार के लिए मैडान में आते हैं वो बोलते हैं मोदी का गारंडी मोदी का बार चुनाव पजार के लिए और मोदी ने बोला मोदी का फाशन में आपको मालूम है मोदी बोला बहनो अब मदान शेतर जाने से पहले अपना रजोई का अंदर जाना और ग्यास सिलंडर को नमस्कार करना उसके बाद ज का जो डॉमस्टी यूज का ग्यास सिलेंडर का दा में मैक्सिम चार सो आज हो गया 12 और कहा गयाँ गया मोदी का गयरंडी कहां गया मोदी का गयरंडी हम जंता को यह पूछना चाहते मोदी बॉला किसानों को आयधा इंकम हम तीन कुना बढ़ाएगा आपको 50 रुपे का माल आपको 500 रुपे में भेजने का मौकर कहां गया मोदी बोला यहां का नवजवानों को हम हर साल दो करोड लोगों को नवकरी देगा अभी 10 साल हो गया कितना बेरोज़दार हो गया लोगोरी दिया हम यह मुद्धा जन्दा का सामने अभी हम बोलरहे मोदी का यह गारंडी है ओ गारंडी गारंडी दस साल में कोई गारंडी का पूर्ति नहीं कर पाया पूरा नहीं किया थे मोधी ने गारंटी रही पाप वो आपका मुद्दा है. तीस सकंद में गायतरी जी आपके लिए में वीशु कर के रहना में क्या? तीस सकंद में. The main issue in Kerala is addressing secularism across India. Kerala has never been, you know, a state which is looking inward and, you know, protecting the rights and the life of the people of Kerala alone. Kerala has always had its position in pan-India problems, pan-India issues. So the main issue in Kerala is protecting secularism, pluralism, and the diversity of the country and India being a diverse nation, the Kerala people will think rightly and will, you know, remove the BJP from forming a government in the center and BJP is not going to win in any single state. So, yeah, our vision for Kerala is to make it an economically advanced state where people get jobs, don't have to migrate, don't have to out-migration. करना करना पड़े और जहां पर हमारी जो traditional resources है, कोयर, rubber, काश्यू, और जो textiles, handlooms है, जो completely destroyed है by the left, ruling left government, उन सब को उठाना, start-up economy को उठाना, और लोगों को, you know, enterprise की जो owners बनाना, केरला को, we will make it a rising star of the country, we don't have any divisive agenda, we would be really inclusive and pluralistic in our agenda, which we have always been, जो हम हमेशा से कह रहें कि हम pluralist है, हम minorities के लिए काम करेंगे, और हम अपनी definitely inclusive agenda को ही roll out करेंगे. प्रिशान जी, आपको करेंगे, मुख्य मुद्दे के लोग यहां पर किस issues पर वोट करेंगे? उनको तो केरल के अंदर में जो issues है, और पूरा देश में जो issues है, उसके में difference है. लेकिन केरल के लोग अभी जे चुनाव के लिए अभी चुनाव आ गया है, वो मद्दान देने के लिए जा रहा है. मुझे लगता है कि केरल में एक anti-incumbency against, मैंने वो जो हमारे परांद के सरकार है, उसके खिलाफ, एक anti-incumbency है. क्योंकि यह जो social welfare pension, वो तो उसमें धुड़ा problem है. तो अगर anti-incumbency उसका फाइदा सीधा सीधा कॉंग्रेस को मिलेगा. क्योंकि कॉंग्रेस पिछली बार भी उनली सीटेजी जीती है. मुझे इससा लगता है, पिछले तरफ, मैंने 2019 की तरफ, उसका फाइदा अधिक से अधिक कॉंग्रेस को होगा. चलिए, मुद्दे तो अपने-अपने होते हैं, हराज्य के, हर स्टेट के मुद्दे होते हैं, लेकिन सरफ एक बात यहां पर कहूंगा, मुद्दे जो भी हो, पर वोट जाके जरूर कीजेगा. क्योंकि बहुत से स्टेट में आपने धेखा कि लोग वोट करने नहीं निकलते हैं, बात में लोग सरकार से शिकायते करते हैं. वोटर पास दिए तो उमीद करेंगे करेंगे केरल का वोटर वैसे जागरुक वोटर है, खुब झमकर वोट करता है। करेंगे इस पर आप लोग के दमांग निकले घर से निकले खुब जमकर वोटिंग करें जिसको हरानाय जम कर रहा है जुसको जितानाय जम कर रहा जिताय यही जो है डिमologie सी की टाकत हिए डिमक्रसी की टाकत बनी रहनी चाहिए हैं राजbaby पार्टी आएंगी, जाएंगी, मुद्द्द्द्ध आएंगे जाएंगे, लेकिन जो डिमोक्रेसि है, देशक ए, वो ज़रूर मजबुत रहना चाहिए. बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत आभार आप सब का यहां पर आ है, और आप सब के लिए भी बहुत बहुत शुक्रिया एक बड़ जोड़ दर ताली मेरे सभी मेमानों के लिए बजा दीए थैंक यू सो मज़ थैंक यू बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू कि युच्छ बहुत शुक्रिया थैंक यू से लिए इंट